A.R. Rahman के लिए उनका पहला गीत जो लता जी गाने वाली थी, और रहमान कहते हैं उनकी माँ बताती हैं कि उनके घर पर लता जी की सफ़ेद साड़ी में एक फ़ोटो लगी थी दीवार पर, और उनके पिता हर सुबह उस फोटो को देखने के बाद ही अपने गाने की शुरुआत किया करते थे, कॉम्पोजिशंस की शुरुआत किया करते थे। यकीनन ये एक्सपीरियंस उनके लिए ख़ास रहा होगा कि वो उन्हीं लता जी को आज रिकॉर्ड करने वाले हैं। लेकिन ये एक्सपीरियंस लता जी के लिए भी ख़ास था। कौन सा गीत था ये और कैसे हुई थी ये रिकॉर्डिंग, आज यही बताने वाली हूँ रील नहीं रियल स्टोरीज़ में। फिल्म 1998 की दिल से, जिसे मणि रत्नम ने डायरेक्ट किया, इसका एक गीत लता जी गाने वाली थी और A.R. Rahman सिर्फ चेन्नई में रिकॉर्डिंग करते हैं। गुलजार साहब ने इस बात का जिक्र किया था कि लता जी ने पहले तो इस बात को पक्का किया कि गुलजार साहब वहाँ हों, क्योंकि वह वहाँ किसी और को जानती नहीं थी। अब जब वहाँ पहुँची तो स्टूडियो में singer का कैबिन कुछ इस तरह से था कि लता जी का Composer A.R. Rahman से कोई आई कांटेक्ट नहीं था। एक रिहर्सल के बाद लता जी ने कहा, गुलजार जी ऐसा लगता है जैसे मैं ब्लाइंड हूँ, मुझे कुछ दिखता नहीं, क्योंकि उन्हें सामने कोई नहीं दिखाई दे रहा था। गुलजार साहब ने लता जी के बूथ के बाहर फिर एक कुर्सी रखी, कुछ इस तरह कि लता जी भी उन्हें देख पाएँ और A.R. Rahman भी। बस फिर क्या, लता जी ने एक ही टेक में गाना गा दिया। लेकिन A.R. Rahman ने इस गीत को फाइनलाइज करते हुए 10 दिन लिए थे। इसके बाद उन्होंने गुलजार साहब से जो मलयालम वर्सेस हैं उसे हिंदी में ट्रांसलेशन करने की रिक्वेस्ट की। जब गुलजार साहब ने गाना सुना तो उन्होंने रहमान से इस गाने को इसी तरह रखने का सजेशन दिया, क्योंकि उन्हें ये लगा कि लता जी की आवाज़ के साथ वो जो कोरस है वो बहुत खूबसूरत लग रहा है, और यकीनन ऐसा है भी।
जिया जले जा जले नैनो तले, धुआं चले धुआं चले, रात भर धुआं चले।
हमें भी तो यही लगता है जब भी हम इस गीत को सुनते हैं। और ये गीत आज सालों बाद भी अपनी मेलोडी और मलयालम वर्सेस के लिए ही जाना जाता है। लता जी ने कहा भी है कि ये गीत उनके लिए बहुत स्पेशल है।
जिया जले जा जले,
इस गीत के बाद लता जी ने A.R. Rahman के कंपोज किए हुए कई गीत गाए, जैसे 2000 की फिल्म पुकार, इसका एक गीत एक तू ही भरोसा, ये गीत तो फिल्माया भी लता जी पर गया था। 2001 की फिल्म लगान, गीत ओ पालन हारे।
ओ पालन हारे, निर्गुण ओ न्यारे, तुमरे बिन हमरा कोनो नहीं।
2006 की फिल्म रंग दे बसंती का लुक्का छिपी, और यकीनन हर गीत खास है और रहेगा। लता जी भी A.R. Rahman से बहुत प्यार करती हैं। जानते हैं, वेम्बले स्टेडियम लंदन में जब रहमान के लाइव कॉन्सर्ट के दौरान कई लोग उठकर बाहर चले गए, इसलिए क्योंकि A.R. Rahman ने कई तमिल गाने गाए थे और फिर सोशल मीडिया पर भी इन्हें ट्रोल किया गया। तब लता जी ने इन्हें सपोर्ट करते हुए कहा, हमारे दर्शक कब से इतने इंटॉलरेंट हो गए हैं। अपने 70 साल के अनुभव में मैंने punjabi, बंगाली और यहाँ तक कि डोगरी सहित स्टेज पर कई क्षेत्रीय भाषाओं में गाने गाए हैं। दर्शकों को तब हर भाषा में गीत सुनना पसंद था। उन्होंने कहा, रहमान जी के कई गाने यादगार हैं जो तमिल में हैं और उनके हिंदी वर्जन्स बाद में आए हैं और दोनों वर्जन्स बहुत पॉपुलर हुए हैं। फिर उन्होंने अपने कुछ बंगाली गीतों की बात की जिन्हें बाद में हिंदी में बनाया गया और कहा कि वो जब भी स्टेज पर गाती थी तो बंगाली में भी लोग इन्हें सुनना पसंद किया करते थे। यकीनन ये कोलैबोरेशन अपने आप में बहुत ख़ास है। बेशक बहुत ज़्यादा गीत ना हो, लेकिन जो हुए वो बहुत यादगार हुए। आपको लता जी की आवाज़ में A.R. Rahman का कंपोज किया हुआ कौन सा गाना है जो बहुत पसंद है, उसे कमेंट्स में लिखिएगा।